बीएसपी टाउनशिप में रहने वाले रहवासियों के लिए शुद्ध पानी मिलने की कवायद तेज हो चुकी है। इसके तहत bhilai स्थित कला मंदिर में bhilai नगर विधायक देवेंद्र यादव के हाथों भूमि पूजन कार्यक्रम किया गया। 336 करोड़ की लागत से शिवनाथ नदी से बीएसपी के मरोदा डैम में पानी लाया जाएगा। bhilai नगर विधायक देवेंद्र यादव और राज्य शासन एवं बीएसपी प्रबंधन जिला प्रशासन के सहयोग से इस पूरे प्रोजेक्ट को तैयार किया गया है।
बीएसपी टाउनशिप में रहने वाले रहवासियों के लिए अब शुद्ध पानी मिलने की कवायद तेज हो चुकी है। इसके तहत bhilai के सेक्टर छह स्थित कला मंदिर में bhilai नगर विधायक देवेंद्र यादव के हाथों भूमि पूजन कार्यक्रम किया गया। 336 करोड़ की लागत से शिवनाथ नदी से बीएसपी के मरोदा डैम में पानी सप्लाई किया जाएगा। bhilai नगर विधायक देवेंद्र यादव और राज्य शासन व बीएसपी प्रबंधन जिला प्रशासन के सहयोग से इस पूरे प्रोजेक्ट को तैयार किया गया है। बता दें, bhilai नगर विधायक देवेंद्र यादव ने कहा है कि आज का दिन ऐतिहासिक दिन है और ये काम सिर्फ मेरे या किसी एक व्यक्ति की वजह से नहीं हुआ है, बल्कि ये सभी के सहयोग से हुआ है। शिवनाथ नदी से मरोदा डैम में पानी लाने की इस योजना से एक और जहां बीएसपी को उत्पादन के लिए भरपूर पानी मिल सकेगा, तो वहीं दूसरी ओर टाउनशिप में रहने वाले लोगों को जो गंदा पानी की समस्या से सालों से जूझते देखा जा रहा था, उन्हें इस समस्या से निजात मिलेगी। इसके अलावा रायपुर और durg संभाग के हजारों किसानों को भी सिंचाई करने के लिए भरपूर पानी मिलने लगेगा। देश में कई स्थानों पर सेल की कंपनियां हैं, लेकिन bhilai को ही मिनी इंडिया कहा गया है। ऐसा इसलिए कहा गया है क्योंकि यहाँ अपनेपन की भावना है। हमारे chattisgarh महतारी सबको अपनाती है। कोरोना काल के समय भी टाउनशिप में गंदे पानी की समस्या थी, पर वहीं अभी कुछ दिनों से कुछ टंकियों से पानी की सप्लाई बंद कर दी गई है। और कुछ ही दिन पहले सेक्टर फोर की एक पानी टंकी धराशायी भी हो गई थी, लेकिन क्षेत्र की जनता को समस्या का पता नहीं चलने दिया। हम सब ने मिलकर ऐसे इमरजेंसी में ऐसे पैरेलल व्यवस्था खड़ी की कि क्षेत्र के लोगों को एक बूंद पानी की समस्या भी नहीं हुई।
मैं माननीय मुख्यमंत्री जी का बहुत दिल से धन्यवाद करूंगा, आदरणीय रविंद्र चौबे साहब का बहुत दिल से धन्यवाद करूंगा। bhilai में साफ पानी को लेकर पिछले समय से लगातार हम लोगों के लिए चैलेंजेस चल रहा था। आपने देखा है कोविड के समय से हम लोग बहुत प्रयास के बाद भी पूर्णतः सफलता की ओर नहीं पहुंच पाए थे। ये एक स्थायी समाधान है साफ पानी के लिए। टाउनशिप के लोगों को अब हमेशा साफ पानी मिलेगा, जिसके लिए मैं माननीय मुख्यमंत्री जी का, राज्य शासन का और बीएसपी प्रबंधन का, इरिगेशन डिपार्टमेंट का, सभी का दिल से धन्यवाद करूंगा।
बहरहाल इस दौरान बड़ी संख्या में गणमान्य नागरिक शामिल रहे। ग्रैंड ACN news के लिए हर्ष सोनी के साथ शाहीन खान की report.